श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों 6 मई को ज्येष्ठ मास की शनिवार के दिन प्रतिपदा तिथि पड़ रही है। पूज्य गुरुजी panditpradeepjimishra का प्रतिपदा तिथि का उपाय हम आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं। विधिवत रूप से अच्छे से इस उपाय को समझेंगे। उसके बाद इस प्रतिपदा तिथि को शनिवार के दिन आपको इस समय यह छोटा सा उपाय पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ थोड़ा सा समय निकाल कर कर लेना है। किस प्रकार से करना है, कैसे करना है, अच्छे से विधिवत रूप से इस उपाय को करने वाले हैं। इस उपाय को खास करके मिश्रा जी ने मनोकामना पूर्ति के लिए यह उपाय बताया है। तो कोई पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ पूज्य गुरु जी panditpradeepjimishra का यह उपाय शिव पुराण का करता है तो खास करके प्रतिपदा तिथि को तो उसकी सारी इच्छा मनोकामना पूर्ण होती है। साथ ही में बाबा महाकाल की उसे विशेष कृपा, अपार कृपा प्राप्त होती है। तो किस प्रकार से इस उपाय को करना है, कैसे करना है, चलिए शुरू करते हैं। अगर आप मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, पूज्य गुरु जी panditpradeepjimishra के ऐसे ही उपाय आगे भी जानना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शुरू करते हैं, आइए समझते हैं विधिवत रूप से इस उपाय को। देखिए, सबसे पूर्व आपको क्या करना होगा कि आपको चार मुखी दीपक आटे का तैयार कर लेना है। चार मुखी दीपक जो है आटे का तैयार कर लीजिएगा। साथ में आपको एक शुद्ध लोटा जल लेना है। चार मुखी दीपक तैयार करने के बाद, आटे का दीपक तैयार करने के बाद उसके अंदर आपको थोड़ा सा घी डालना है और चार बत्तियाँ, चार मुंह आपको तैयार कर लेने हैं। उससे पहले आपको क्या करना होगा कि आपको जो शुद्ध लोटा जल प्रातःकाल के, प्रातःकाल स्नान आदि करने के बाद एक शुद्ध लोटा जल शिवजी को जल अर्पित करके आना है। रात्रि नौ बजकर पंद्रह मिनट पर आप यह उपाय करने वाले हैं। पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ विधिवत रूप से जिस प्रकार से बताया जा रहा है कुछ इसी प्रकार से आपको यह उपाय करना है। नौ बजकर पंद्रह मिनट पर इस प्रतिपदा तिथि को विशेष मुहूर्त पर आप यह उपाय करने वाले हैं। चार मुखी दीपक जो आपने आटे का बनाया है उसे किसी भी आसपास नज़दीकी शिव मंदिर में लेकर चले जाइएगा नौ बजे के आसपास, और नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ठीक आपको इस दीपक को लेकर मंदिर की चौखट पर अपना नाम और गोत्र बोलकर प्रज्वलित कर देना है। इतना करने के बाद जो भी इच्छा मनोकामना जो है आपकी, जो लंबे समय से पूर्ण नहीं हो पा रही है, उसे नंदी महाराज के कानों में कह दीजिएगा। कुछ देर मंदिर में बैठकर ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करिएगा पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ। बस इस तिथि की महत्वता को समझते हुए यह छोटा सा उपाय आपको करना है। सबसे पूर्व प्रातःकाल स्नान आदि करके आपको शुद्ध लोटा जल शिव जी को जल अर्पित करके आना है। उसके बाद चार मुखी दीपक आटे से बना हुआ आपको तैयार करना है। थोड़ा सा घी डालकर रात्रि नौ बजकर पंद्रह मिनट पर इसे किसी भी नज़दीकी शिव मंदिर में जाकर मंदिर की चौखट पर प्रज्वलित कर दीजिएगा। आपकी जो भी इच्छा मनोकामना है वह जल्द से जल्द पूर्ण होगी। साथ ही में बाबा महाकाल की विशेष कृपा आपको प्राप्त होगी।